Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech YouTube channel. Guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक और बहुत पॉपुलर क्वेश्चन की जो अक्सर पूछा जाता है, हमसे भी पूछा जाता है, वो ये है कि सर आखिर कितना टाइम लगेगा गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में अपनी वेबसाइट को फर्स्ट पेज पे लाने पर। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत लोग पूछते हैं, बट रियलिटी में गाइस अगर मैं बताऊं तो इसका कोई सीधा सीधा आंसर नहीं है। ये बहुत से चीजों पे डिपेंड करता है, बहुत से वेरिएबल फैक्टर्स पे डिपेंड करता है जो चेंज होते रहते हैं। उनके अकॉर्डिंग आप इस आंसर तक पहुंच सकते हैं कि आखिर हमें कितना टाइम लगेगा एक पर्टिकुलर वेबसाइट को गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेज में फर्स्ट पेज पर लाने में। तो चलिए एक बार उन फैक्टर्स को देख लेते हैं जो बेसिकली ये डिटरमाइन करते हैं कि कितना टाइम लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फैक्टर्स के साथ साथ एनालिसिस की अभी आपको जरूरत पड़ेगी। एक बार आप फैक्टर्स देख लेंगे और आपको फैक्टर्स तक पहुंचने की काफी एनालिसिस करनी पड़ती है अपनी वेबसाइट की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं फैक्टर्स की बात करूं तो जो पहला फैक्टर है वो है the type of the site, that is या तो आपकी साइट नई होगी या पुरानी होगी। कहने का मतलब है नया डोमेन होगा या पुराना डोमेन होगा। इसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी वेबसाइट को कितना टाइम लग सकता है। Second factor is how competitive the keywords and the industry are. आपकी वेबसाइट की जो इंडस्ट्री है या मैं कहूं जो निश है, उस नी, वो निश खुद कितनी कॉम्पिटिटिव है, कितनी पॉपुलर है, और उस निश के साथ आपने जो उसमें कुछ कीवर्ड सेलेक्ट किए वो कितने पॉपुलर हैं, उस, उस पर यह डिपेंड करता है कि आपकी वेबसाइट को कितना टाइम लगेगा रैंक होने में। The third thing is the popularity of the site, that is household names versus a brand that is trying to get established. Website की जैसे हमने बात करी इंडस्ट्री और उसके बाद कीवर्ड्स, उन्हीं में एक और फैक्टर आता है, वो ये है कि वो वेबसाइट जिस निश से जुड़ी है उसके कीवर्ड्स की कितनी पॉपुलैरिटी है, ठीक है। वो कीवर्ड्स हाउस होल्ड नेम्स है। हाउस होल्ड नेम्स का मतलब बहुत जनरल है, हर कोई जानता है, ऐसे पॉपुलर नेम्स जिनको अक्सर गूगल पे सर्च किया जाता है, या ऐसी ब्रांड ऐसी ब्रांड रिकॉग्नाइज करने की खुद को कोशिश कर रही है जो नई है, जो खुद स्टैब्लिश होना चाहती है। तो ये थर्ड फैक्टर है। And then the fourth factor is what are you trying to get ranked for, that is voice search, answer box etcetera. तो किस चीज के लिए आप ट्राई कर रहे हैं, आपका ओरिएंटेशन क्या है। मतलब हो सकता है आप लोकल सर्च के लिए ट्राई कर रहे हो, लोकल सर्च में आप आना चाहते हो, वॉइस बेस्ड सर्च जो आजकल बहुत पॉपुलर है उसमें आप टॉप पे आना चाहते हो। तो क्योंकि अगर आपके कीवर्ड्स और इंडस्ट्री एक जैसी है, उसके बाद भी लोकल सर्च में आने के लिए और गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में ऑर्गेनिक लिस्ट में आने के लिए, वॉइस बेस्ड सर्च में आने के लिए, सबके लिए आपके फैक्टर्स अलग-अलग तरीके से काम करते हैं, आपके एफर्ट्स अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। Fine. And the fifth point और the last point which I have mentioned over here is where the site is ranking for your targeted keyword. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि अभी आपकी क्या सिचुएशन। देखो अलग-अलग सिचुएशन हो सकती है। कई बार कुछ जो वेबसाइट्स होती है उनको जब आप स्टार्ट करते हैं तो आप देखते हैं कि एक महीने के अंदर ही वो क्या होता है कि बहुत तेजी से वो already search engine result pages में रैंक कर जाती है। हो सकता है वो फिफ्थ पेज पे रैंक कर रही हो, सिक्स पेज पर रैंक कर रही हो, सेवन पे रैंक कर रही हो, कहीं भी रैंक कर रही हो, मतलब बहुत बिलो रैंकिंग है बट रैंक कर जाती है। कई बार ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो रैंक ही नहीं करती हैं। तो ये भी डिपेंड करता है कि आप इस बात पर रिसर्च कर ले इनिशियली कि आपने जो टारगेटेड कीवर्ड सेलेक्ट किए हैं, आपके जो टारगेटेड कीवर्ड्स हैं उन पर करंट सिचुएशन में आपकी वेबसाइट की पोजीशन क्या है, वो कहाँ रैंक कर रही। तो अलग-अलग कीवर्ड्स को लेकर आप अलग-अलग तरीके से पोजीशन बना सकते हैं। मतलब एक कीवर्ड आपने लिया, उसके उस, उस कीवर्ड के ऊपर आपकी वेबसाइट की क्या पोजीशन है, देन सेकंड, फिर थर्ड, फिर इस तरीके से जैसे अगर आपने पांच से छह कीवर्ड सेलेक्ट किए तो उनके ऊपर आप अपनी वेबसाइट्स की पोजीशंस को मार्क कर लें, पोजीशंस को नोट कर लें। उसके बाद आपको, उसके बाद आपको आइडिया लगेगा कि भाई हमारी वेबसाइट जो है उसको कितना टाइम और लग सकता है रैंक कराने में। तो सीधा कोई भी आंसर नहीं है इस बात का कि हमारी वेबसाइट को कितना टाइम लगेगा। अगर कोई एग्जैक्टली आपको बता देता है कि आपकी वेबसाइट को केवल देख के, मतलब बिना कोई डीप एनालिसिस किए कोई सीधे सीधे ये बात को बता देता है कि भाई ठीक है इतना तीन महीने लगेंगे, छह महीने लगेंगे, क्योंकि मैंने भी कई लोगों से बात करी तो जनरली लोगों का इसी टाइप का कुछ पर्सपेक्टिव रहता है कि सर वो तो बोल रहे थे कि हम आपकी वेबसाइट को इन तीन कीवर्ड्स के ऊपर जो है तीन महीने के अंदर रैंक करा देंगे। तो ये मतलब कहना आसान है, बट वास्तव में जब तक आप एनालिसिस नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो क्वांटिटेटिव अप्रोच है वो बहुत कम है, मतलब आप इसको मेजर नहीं कर सकते, इस टाइमलाइन को मेजर नहीं कर सकते कि कितना टाइम लगेगा। कुछ अप्रोक्सीमेशन आप कह सकते हैं, वो अप्रोक्सीमेशन भी आएगा कहाँ से, वो आपके एक्सपीरियंस से आएगा, आपने कितने प्रोजेक्ट्स पहले पास्ट में हैंडल किए हुए हैं, उनमें कितना टाइम लगा, उनकी अलग अलग कैसे कैसे सिचुएशंस रही, उसके हिसाब से आप कुछ प्रिडिक्शंस कर सकते हैं कि हाँ भाई तीन महीने, चार महीने, पांच महीने लग सकते हैं। उसमें भी जब भी कोई नया प्रोजेक्ट आएगा या कोई नई वेबसाइट आएगी, आपको फिर से एनालिसिस करनी होगी और एक डीप एनालिसिस करनी होगी। तो मेरे पास यहाँ नेक्स्ट स्लाइड में एक टाइम एनालिसिस का एक चार्ट है जिससे आपको मोटे-मोटे तौर पे बहुत सी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अब ये कुछ मैट्रिसेस हैं, मैंने एक चार्ट बना रखा है, इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूं आपको। जैसे अगर आपकी कैटेगरी न्यू साइट है या क्या हो सकती है, ओल्ड हो सकती है, ओल्ड मतलब ओल्ड एंड पॉपुलर वेबसाइट हो सकती है। तो अगर नई साइट है और कॉम्पिटेटिव कीवर्ड्स के लिए आप रैंक करना चाहते हैं तो कितना टाइम लग सकता है, नाइन टू ट्वेल्व मंथ्स, और उससे ऊपर भी थोड़ा बहुत जा सकता है। अगर मैं कहूं एक साल सवा साल भी लग सकता है अगर आपकी वेबसाइट नई है और आप कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स पर काम कर रहे हैं। This it is basically a very bitter truth, ठीक है, ये कड़वी सच्चाई है जो आपको मानना ही पड़ेगा कि अगर नई साइट है और कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स पे आप काम कर रहे हैं तो मैक्सिमम आपको नौ से बारह महीने लग सकते हैं। कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इफेक्ट से आप इसको चार पांच छह महीने में भी कर सकते हैं। बट अगर मैं प्योर जो नेचुरल तरीके हैं उनसे बात करूं, किसी भी तरीके की ब्लैक हैट टेक्निक नहीं यूज करने की बात करता हूं मैं, इन दैट केस आपको नौ महीने तक लग सकते हैं। देन सेकेंड पॉइंट जो है यहाँ पर नई साइट है, मतलब न्यू साइट है, लेकिन आप नॉन कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स पे काम कर रहे हैं तो लगभग आपको दो महीने एवरेज में मानता हूं दो दो मंथ से लेकर तीन मंथ तक आप मान सकते हैं इस बात को, दो तीन महीने में आप अपनी वेबसाइट को फर्स्ट पेज पर रैंक करा लेंगे। फर्स्ट पेज पर रैंक करा लेना और फर्स्ट पोजीशन पर रैंक करा लेने में दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, ठीक है। सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस के फर्स्ट पेज की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, ना कि फर्स्ट पोजीशन की, ठीक है, क्योंकि फिर वहां फर्स्ट पेज पर फिर फाइट करने का कंपटीशन और ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। मतलब पांचवें पेज से आपको फर्स्ट पेज पर आने में उतना कंपटीशन नहीं लगेगा जितना फर्स्ट पेज की जो है सिक्स्थ या सेवेंथ रैंक से उठकर आपको फर्स्ट रैंक पर आने में जितना कंपटीशन फेस करना पड़ेगा। उसी के हिसाब से अगर आपकी ओल्ड या पॉपुलर वेबसाइट है तो तीन से छह महीने में कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स के ऊपर आप रैंक कर जाएंगे फर्स्ट पेज में। और अगर ओल्ड एंड पॉपुलर वेबसाइट है और नॉन कॉम्पिटिटिव है तो मैं मानता हूं कि तीस दिन से thirty days to forty five days more than enough है, लेकिन शर्त यह है कि सारे काम पॉजिटिव तरीके से किए जाएं, कोई भी ब्लैक हैट टेक्निक ना यूज की जाए। ये टाइमलाइन आपको ये बात एक्सप्लेन करती है। तो ये मोटा मोटा मैंने कुछ यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करी कि जो दो मेन फैक्टर्स होते हैं कि आपकी वेबसाइट की क्या पोजीशन है, ठीक है, और आप किन कीवर्ड्स के ऊपर जाना चाहते हैं। इन दोनों की मैट्रिसेस अगर हम लोग बनाए तो कुछ इस टाइप की टाइमलाइन आपके सामने बन के आती है। इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट, मतलब ये सारी चीजें तभी ट्रू हैं जब आप जो बाकी की एसईओ टेक्निक्स है उनको आप कर रहे हैं, मतलब एसईओ के एफर्ट्स कर रहे हैं, ठीक है, और पॉजिटिव वे में कर रहे हैं, जैसे करने चाहिए वैसे कर रहे हैं। इन दैट केस मैंने ये चीजें बताई। एसईओ ही आप नहीं कर रहे हैं, बैकलिंक्स ही प्रॉपरली नहीं बना रहे हैं, या आप ये मान के चले कि सर ने एक बार बोल दिया कि अगर हमारी नई वेबसाइट है और हमको बहुत हाईली कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स पे काम कर रहे हैं तो हमें नौ से बारह महीने लगेंगे, अपने आप हमारी वेबसाइट ऊपर हो जाएगी, तो ऐसा तो होने वाला नहीं है। आपको यहाँ पर ब्लैक हैट टेक्निक्स नहीं यूज करनी। दूसरा, जो भी मैं एसईओ की टेक्निक्स बताता हूं उन्हीं टेक्निक्स को यूज करके आपको अपनी वेबसाइट को रैंक कराने की कोशिश करनी, तब नौ से बारह महीने लगेगा, ठीक है। अगर आपने गलत तरीके से बैकलिंक बनाना शुरू कर दिया, रिलेवेंसी का कोई फैक्टर ही नहीं रखा, तो डेफिनेटली ये टाइम पीरियड और ज्यादा इंक्रीज हो सकता है। फाइन, तो अगर सही तरीके से प्रॉपर तरीके से चलेंगे उस उस बेसिस पर बेसिकली एक टाइमलाइन क्रिएट करी गई है। सो गाइस, आशा करता हूं ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। और जो बहुत पॉपुलर क्वेश्चंस होते हैं, जैसे मैंने ये एक पॉपुलर क्वेश्चन का यहाँ पर एग्जांपल लिया कि भाई कितना टाइम लग सकता है हमारी वेबसाइट को रैंक कराने में, ऐसे बहुत सारे मिसअंडरस्टूड टाइप के क्वेश्चंस होते हैं जिनको लोग समझ नहीं पाते और अजीब गरीब तरीके से उनका आंसर्स देना स्टार्ट कर सकते हैं। इसीलिए मैंने कोशिश करी कि इस वाले पार्ट को या इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं उसको कवर कर पाऊं मैं वीडियोस में और आप तक उनकी इंफॉर्मेशन दे पाऊं। आशा करता हूं ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी हमारे लेटेस्ट वीडियोस आते रहते हैं उन सभी के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। Thank you guys once again for providing us love and watching this video.